हेलो दोस्तों दोस्तों पैसे बचाने के तरीके अपना के अपनी लाइफ में खुश रहना चाहते हो तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। पैसा सेविंग करने में सबसे इंपॉर्टेंट है कि सेविंग के लिए अलग रखे गए पैसे को न खर्चने का दृढ़ संकल्प बनाए रखें। एक और अच्छी प्लानिंग यह है कि अपने परिवार के सदस्यों को भी अपनी सेविंग की आदत में शामिल करें। खर्च करने के लिए सेविंग का होना अत्यंत महत्वपूर्ण है। यदि सेविंग नहीं है और खर्च लगातार जारी है तो यह पक्का है कि आप कर्ज में डूब सकते हैं। ऐसी परिस्थिति से बचने के लिए अपने अंदर पैसे सेविंग करने की आदत डेवलप करना बहुत ही जरूरी है। कई लोग ये नहीं समझ पाते कि पैसे कैसे सेव करें। आइए हम यहाँ कुछ खास तरीकों पर चर्चा करते हैं जो आपको सेविंग की आदत डेवलप करने में हेल्प कर सकते हैं। ये आदत आपकी शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म जरूरतों को पूरा करने में हेल्पफुल हो सकती है। ट्रैक योर एक्सपेंसेस. आप अपने खर्चों को मोबाइल ऐप के माध्यम से ट्रैक कर सकते हैं या फिर नोटपैड में अपने खर्चों का डॉक्यूमेंटेशन कर सकते हैं। इससे आपको उन चीजों की पहचान करने में हेल्प मिलेगी जिन्हें खत्म करके आप अपनी सेविंग्स इंक्रीज कर सकते हैं। Give priority to savings in budget. अपने मंथली बजट में सेविंग को जोड़ना बहुत ही जरूरी है। एक्सपेंसेस की परवाह किए बिना सेविंग्स रेट तय करना और हर मंथ उस पर कायम रहना भी इंपॉर्टेंट है। सेट फाइनेंशियल प्रायोरिटीज। बिना सोचे समझे सेविंग्स या खर्च करने की बजाय आप special short term, medium term और long term financial goals decide करें। इससे आपको एक रोड मैप मिलेगी और अपने ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने में हेल्प मिलेगी। एक बजट जरूर अलॉट करें। जब आप पैसा सेविंग करने का इरादा करते हैं तो सबसे महत्वपूर्ण है कि आप सेविंग्स के लिए निर्धारित पैसे को न छुए और इस डिसीजन में बने रहे। ये पॉसिबल है कि आप अपनी सेविंग करने का प्लानिंग छोड़ दे और पैसे को कुछ बिन जरूरी खर्चों के लिए इस्तेमाल करें। इससे जरूर बचे। अपने बजट का पालन करें और ज्यादा खर्च न करें। कम बजट में भी सेविंग करने का पूरा प्रयास करें। खर्च करने की आदतों का मूल्यांकन करें। किसी भी संभावित अतिरिक्त सेविंग के फायदे उठाने के लिए अपनी खरीदारी और खर्च करने की आदतों का नियमित रूप से मूल्यांकन करें। आप अपनी व्यय और खर्च करने की जगह, समय और तरीके का एस्टिमेट लगाएं। अपने हाल के बैंक अकाउंट या क्रेडिट कार्ड की हिस्ट्री पर भी नजर डाल सकते हैं। बचाई गई अमाउंट को अलग रखने का डिसीजन ले। इससे आपकी सेविंग अमाउंट इंक्रीज करने में हेल्प मिलेगी। इन्वॉल्व द फैमिली. एक और स्ट्रेटेजी ये है कि अपने परिवार के सदस्यों को सेविंग के लिए प्रेरित करें। आप अपने फैमिली मेंबर्स के बीच महीने की सेविंग में कौन आगे है उसे देखने के लिए एक कंपटीशन भी करा सकते हैं। Find ways to reduce expenses. Way items को पहचानने का ट्राई करें जो आपके एक्सपेंसेस को कम करने में हेल्प कर सकते हैं, जैसे अननेसेसरी मेंबरशिप्स, आपके वीकली और मंथली एक्सपेंसेस पर नजर न रखना और भी कई सारी बातें।
अपनी स्पेंडिंग हैबिट्स पर विचार रखें, इससे आपको स्पेंडिंग पर कंट्रोल बनाए रखने में हेल्प मिल सकती है। सेट अ सेविंग टारगेट। पैसे सेविंग करने के टाइम एक पक्का गोल बनाना आपको व्यवस्थित तरीके से सेविंग्स में हेल्प कर सकता है। ये गोल शॉर्ट टर्म या फिर लॉन्ग टर्म का हो सकता है। शॉर्ट टर्म के गोल वे घटनाएं जिनकी आपके पास नजदीक के फ्यूचर में होने की उम्मीद होती है। आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ इंश्योरेंस के अनुसार लॉन्ग टर्म गोल उन विशेष घटनाओं को दिखाते हैं जिनका समय क्षितिज बहुत लंबा होता है। घर खरीदना या अपनी रिटायरमेंट की प्लानिंग बनाना सामान्य तौर पर लॉन्ग टर्म गोल माना जाता है। अपने गोल्स को पहले से जानने से आपको इन्वेस्टमेंट करने के लिए सही प्लानिंग की पहचान करने में हेल्प मिलेगी। इन्वेस्ट इन सेविंग स्कीम। आपकी और आपके परिवार की जरूरतों का ध्यान रखने के लिए कुछ सेविंग्स प्लान्स जैसे लाइफ इंश्योरेंस आपको फाइनेंशियल तौर से सुरक्षित रखने में हेल्प कर सकती है। इन प्लान्स में नियमित सेविंग की हैबिट डालना और अच्छे रिटर्न हासिल करना शामिल होता है, जो किसी भी इमरजेंसी सिचुएशन के लिए आपको फाइनेंशियली रूप से तैयार रख सकता है। तो इस तरह से आप पैसे आसानी से सेविंग कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप अगले महीने से कितने पैसे सेविंग करने वाले हैं वो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।